रिलमी P1 Pro 5G स्मार्टफोन व्सेस्ड ड्यामि नाजो 70 प्रो वाइस्ट ओर अगर हमें एक स्मार्टफून खोएं दोने स्मार्टफोन में से टोंपूशा स्मार्टफोन चाहिए तो दोस्तो आज हमें कमपेरेजन करने वाले इन इहीं दो स्मार्ट्फोन का एक तरफ होगा रिलमी दाज़ तरफ होगा रिलमी तरफ से लिगने वाला प्रोफाइल स्मार्ट्फोन डोने smartphone की price range की बात को तो 18 से 20 और देखना प्लिव हम आ जाते हैं। और काफी सारे specs वह भी एक जैसरे देखने मिध treat हैं। अब टिलिए जानते हैं अगर हमें अन्हें in दोने smartphone में से एक smartphone करीना हो तो वह कौने साar smartphone करीना चाहिए। कौने साas smartphone वारे लिए nutrTo हो सकता है तो अचलिए अभी वीडियो शुरू करते हैं तो यहां पर मैं रियल में पीवन प्रोफाइज स्मार्टफन की अगर में बात को तो यह भी प्राइजिंग वारा है मैंने आपको पहले बता जी कि क्या स्पैक्स मिलते हैं सबसे पहले बात करेंगे दोने ंटी स्मार्टफों की डिजैन की बात करता तो प्रोफाइज स्मार्टफनमें बैक हैं तो यहांपर एड़ के गए हैं अब यहां पर देखने हैं फुरन साइडब आप साथी है एमलेद पैनल देखने है तक पीग बै यहार स्क्रिन 2 बोडी रहा हूं मैं धेक गिंग मसं जाते हैंaining regulate 2 वमें यहां पर काफी अच्छी आंड काफbugती है काफी कंबाल की देख मुझाती है दूसरी डाइद में 받고 I स्मार्टफून वेक्ट में प्लाइड डिजाइन के साथ देखने जाता है यहां पर भी बिदेखने जाता है और जो चैमरा मोडूल है वह थोड़ा वक्षी टाइप का मिन देखने जाते हैं जो रियल वीगा पीवन प्रो उससे थोड़ा उलट ही डिजेइन देखने को मुल फर्न साट में आते तो यहाँ पर भी फ्लाइड डिस्प्लेई देखने मज़ाती है कोई कौई डिस्प्लेई के कहाँ अची है वह भी आपर काफी अच्छी देखने हैं याने अगर मैं दोने स्मार्पों में डिस्प्ले के रिखो, वैसे हमें कोई जियादा बढ़ा दिफ्रें देखो नहीं मिलता इनसी स्मार्पों में पर नहीं मिलता, ऐसा थोड़ी कुछ हद तक हमें अच्छी देख मुझाती है अभी बात करते हैं दोने स्मार्टफोन लगबद एक जैसे हमें देखने को मुझाते हैं जिसमें प्रैमरी कैमरा है रिल्मी प्रो की बात को तो 50 माया पिक्सला देखने मुझाते हैं रियर साइड में आपको 4K वीडियो रिकोर्डिंग ऑप्शन देखने मुझाते हैं दूसी दब अगर मैं रियल्मी ना जो 70 pro 5G स्मार्टफोन की बात कूँ तो यहां पर भी हमें ट्रिपल रियर कैमरा ही देखने मुझाते हैं जिसमें प्रैमरी कैमरा 50 माया पिक्सला साथ मुझाथा है दोने स्मार्टफोन की कैमरा की बात पर नीचे काफिल धेदा पर दिखा देता हूं अगर आप Game मेरे हजाब से अगर माझवाएं स्मार्टफोन की उनक्रेल गमर्ती वानिखने मुझा ओं मेरंसाप से अगर मैं बात कूः और नहीं मिलता वागिस आपने आपको इन दोने स्माटफोन तो यहां पर मैच है जो टाई हो जाता है भी फाइन दोने स्माटफोन के बैटी बैकप एंड यहां पर इन दोने स्माटफोन की पाफोमेंस की और पाफोमेंस के यहां पर मैं बात करता हूं तो Realme P1 Pro 5G smartphone में देखने को मिल जाता है Snapdragon 6 Gen 1 chipset के साथ Android 14 के साथ जो यह smartphone आता है Realme UI 5.0 के साथ आता है दूसरी तब अगर मैं बात करता हूँ और हाँ storage type है वो UFS 3.1 की देखने जाती है दूसरी तब Realme ना जो 70 Pro 5G smartphone की बात करता हूँ तो यह smartphone में देखने जाता है MediaTek Dimensity 7050 chipset के साथ यह भी storage type UFS 3.1 के साथ आता है यहाँ पर भी अगर मैं बात करता हूँ smartphone की Android बजन की तो Android 14 हमें देखने जाता है और यहाँ पर भी हमें Realme UI 5.0 ही देखने जाता है यहाँ पर आप देखोगे तो 20-30,000 का ही आपको फरक देखने जाएगा जो कि कोई बड़ा फरक देखने नहीं मिलता नंबर स्वाइस अगर मैं बात हूँ और वही अगर आप गेमिंग करोगे तो वहाँ पर भी आपको कोई भी फरक देखने मिलीगा हाँ अगर थोड़ा बहुत फरक मिलेगा तो आपको नर्जो 70 Pro में ही देखने मिलेगा वहाँ पर में भी थोड़ी अच्छी परफॉमेंस आपको देखने जाएगी लेकिन वही जैसे कि मैंने आपको कैमरा में बता था है डिस्प्ले में बता था ऐसा नहीं है कि आपको जमीन आसमान का फ्रक देख मिलेगा मैक्सिमम टाइम पर आपको भाई minimal ही डिफ्रेंस देख मिलेगे नहीं तो आपको एक जैसा ही यहाँ पर देखने मिलने वाला है लेकिन अगर हम उस minimal hit difference को भी देखें तो no doubt NARGO 70 Pro 5G smartphone यहाँ पर थोड़ा अच्छा निकल कर आ जाता है लास्टर फाइल अगर मैं बैटी बैकप की बात को तो दोने smartphone 5000 mAh की बैटी के साथ आते हैं लेकिन अगर यहाँ पर Realme P1 Pro 5G smartphone की बात को तो यह 45W के fast आंगे sport के साथ आता है जबकि Nargo 70 Pro 5G smartphone की बात को तो यह 67W के fast आंगे sport के साथ आता है यानि बैटी बैकप तो सेम हैं दोने smartphone ने लेकिन जो charging speed है वो आपको Nargo 70 Pro में अच्छी देख जाती है तो यह दोस्तों सारी चीजे दोने smartphone की जो कि मैंने आपको बताई है आई तिंक आपको वीडियो अच्छी लिगी होगी वीडियो अच्छी लिगी हो तो वीडियो को लाइक करना एं चैनल सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा अभी बात करते हैं कि अगर हमें इन दोने smartphone में से एक smartphone खीना तो वो कौन सा खीना चीए कौन सा smartphone हमारे लिए best हो सकता है देखो वैसे अगर मैं 20,000 के अंदर दोने smartphone की बात कूँ तो दोनों ही smartphone में काफी अच्छे देखने जाते हैं काफी भैतिन देखने लेकिन जब बात आती है इन दोने smartphone में से एक smartphone की नेगी तो देखो मेरे हिसाब से तो नार्चो 70 pro 5G smartphone में थे थोड़ा अच्छा लगा थो सकते हो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही मिलते नेक्ष्ट्यू में जैंड़ो